Hi guys, what's up? हम लोगों ने बहुत ज़्यादा हो हल्ला सुन लिया है GST को लेके और हम सब उम्मीद कर रहे थे कि सर GST अप्रैल तक आ जाएगा, GST फिर लगा जून जुलाई तक आ जाएगा और अब जो आसार नज़र आ रहे हैं सर उसके चलते GST आएगा September में, ऐसा कहना है केरला के फाइनेंस मिनिस्टर का। केरला हमारे इंडिया का एक स्टेट है यार। हाँ, तो वहाँ के फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने ये कहा है कि हो सकता है सर GST अब तो September तक ही आ पाए। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि सर आज ही GST काउंसिल की एट मीटिंग कंक्लूड हुई है और उस एट मीटिंग पे एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट पे कंसेंसस नहीं आ पा रहा, वो है ड्यूअल कंट्रोल का पॉइंट और स्टेट्स को अपने कॉम्पनसेशन में जो अमाउंट मिलने वाला है उसका पॉइंट। साथ ही साथ डीमोनेटाइजेशन का भी एडवर्स इफेक्ट स्टेट्स बता रहे हैं कि GST के रोल आउट पे होगा और इसलिए वो लोग GST को पुश करते जा रहे हैं। बेसिकली स्टेट्स सेंट्रल से बार्गेनिंग में लगे हुए हैं कि सर हमें इसका कंट्रोल चाहिए, हमें उसका कंट्रोल चाहिए, हमें इस वाले पे हमें पैसा मिलना चाहिए, हमारी कॉम्पनसेशन का अमाउंट बढ़ा दो। तो sir welcome to the Indian politics. तो गाइज अब तो थोड़ा सा डर लग रहा है कि GST कब आएगा और अगर ऐसा ही चलता रहा तो सर September दूर नहीं। और हमारे जैसा कि मैंने बताया केरला के फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने तो कह दिया कि सर GST के लिए हमें प्रॉपर पहले प्लानिंग करनी चाहिए, तब हमें इसे रोल आउट करना चाहिए। But anyways let's see what happens. आज से पहले लगभग सात मीटिंग हुई है, this was the eighth meeting of GST council. इन सारी मीटिंग्स पे आप लोग जरा ध्यान बना के रखें सर, और हो सकता है ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो। साथ साथ आपको एक बात और बता दूं, ई कॉमर्स कंपनी ने और बाकी सारी कंपनीज ने GST को लेकर अपनी प्रिपरेशन शुरू कर दी है। ट्रेनिंग सेशंस चल रहे हैं, रजिस्ट्रेशन चल रहे हैं, रिटर्न के फॉर्मेट्स पढ़े जा रहे हैं। आप लोग भी अपडेटेड रहिए ताकि सर आप कहीं इसमें पीछे ना रह जाएं। Right guys, thank you very much, and yes, do subscribe the channel and do give this video a thumbs up if you really liked it. This was a quick GST update. ऐसे और बहुत सारे अपडेट्स और पर्सनल फाइनेंस के टिप्स मैं लेते रहूंगा आपके लिए। So stay connected, stay ahead. जय हिंद। और हाँ, सीखते रहें क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद।